प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी का आज इसराइल के तेलवीव हवाई अड़े पर शानदार स्वागत हुआ ये एक अतहासिक दोरा है किसी भी भारतिय प्रधान मंत्री का पहला इसराइल दोरा मोदी का तेलवीव के हुआई अड़े पर वैसा ही स्वागत हुआ जैसा अमरीका के राश्पती और फोप का होता है इस्राइल के प्रधान मंत्री बेनमीन नतन्याहू खुद मोदी की अगवानी करने एरपोर्ट पहुँचे दोनों की गरम जोशी से साफ दिखा कि वो इस रिष्टे को कितनी दूर तक ले जाना चाहते हैं एरपोर्ट पर छोटे से भाषण में नतन्याहू ने हिंदी में मोदी का स्वागत किया कहा आपका स्वागत है मेरे दोस्त मोदी ने भी हिबरू भाषा में शलूम यानि सलाम कहकर नतन्याहू का शुक्रिया किया इस मौखे पर प्रधान मंत्री नरेंद मोदी ने कहा कि दोनों देश मिलकर आतंक से लड़ेंगे ये तस्वीरे उसायतिहासिक लम्हे की है जब इसराइल की धर्ती पर पहली बार किसी भारतिय प्रधान मंत्री ने कदम रखा नरेंदर मोदी के स्वागत के लिए इसराइल की राजधानी में भव्य तैयारी की गई खुद इसराइली प्रधान मंत्री बेंजामिन नितान्याहू मोदी के प्लेन से उतरने का इंतजार कर रहे थे जैसे ही मोदी नीचे उतरे नितान्याहू ने शलोम यानि नमस्ते क्या कर उन्हें गले से लगा लिया इस स्वागत के बाद दोनों देशों का राश्रगान बजा और फिर मोदी और नितन्याहू एरपोर्ट पर बने मंच की तरह बढ़े मंच पर नितन्याहू ने हिंदी में मोदी का स्वागत किया किसी भारती प्रधान मंत्री के पहले इसराइली दोरे को एरतिहासिक बताते हुए नितन्याहू ने कहा कि इसराइल को सतर साल से इस लमहे का इंतजार था नितन्याहू ने भारत और इसराइल के करीवी रिष्टों के बात करते हुए मोदी को दुनिया का बड़ा नेता बताया नितन्याहू का भाशन खत्म होने के बाद एक बार फिर दोनों नेता गर्म जोशी से एक दूसरे से गले मिलें और फिर मोदी ने हिब्रू में शलोम क्याकर नितन्याहू को भाब्बे स्वागत के लिए धन्यवाद दिया शलूम लेखलाम अनिसेम्या मयोद लेहत पो अधित मैं शिंगलर अनर तो बीड़ से वर प्रिमिस्टर आफ इंडिया तो अंड़ते इस ग्रांब्रेकिं विजिट तो इस्राइल इस भाष्षन के बाद मोदी और नेतन नियाहू तीसरी बार गले मिले और फिर नेतन नियाहू प्रधान मंत्री मोदी को अपने कैबिनेट के मंत्रियों और दूसरे महत्पोर्ण लोगों से मिलवाने के लिए ले गए और भाष्टे बारिक्ते लोगות प्रेवाल मिलवाल अब्सक्राइब लुटेश ब्सक्राइब लेल काम बात्राइब जůरा वजिए काम बात्राइब जुटन रुटन वाव हले लेगए अबने चूजहwowता हमचार मेप uncomfortable फुरकाँ कर दोर्काशना प्कालिचे समु चूर्स्पूटीन धंनर्कोम्स ऐपिसुंष मैं जो कहते हैं गर precious मैं स्कालिख मखब के राइड ω Ск양 Voilà मिझ कम में लोग इसर देप्र कावन लोग मैं एसराल लम जट वमन यंग यम जो फिल्ज कामेर्ड ट्राए्ट से अभले कि अब्माथ ृ дан क्यों बातारी से ुड़ जैकि लानीख घब आ बधे एडरा ऑट faculty अन्वेस्टर ने लिए्टर्टे का बास्टरी ये कने चाहिश्ट कर लाइसे कर फिसलेता के घंक और आथ इसलेता का बीटा। और एक लादे लगी साहिए्ट रष्टे बान फिसलेती के लारे कि लिजलते हैं Minister of Religions इसी मुलागात के दौरान इस्राइल के एक एहमदिया मुस्लिम नेदा ने मोदी से हाथ बिनाते हुए भारत में उनकी कौंग के लोगों का खयाल रखने के लिए धन्यबात दिया मैं मुहमद शरीफ, रहेट अप्धिया मुस्लिम कम्यूनिटी हाला कि इस्राइल और भारत दोनों ही जगह आमदिया मुसल्मानों की संख्या काफी कम है इस्राइल में आज जिस तरह मोदी का स्वाधत हुआ ऐसा सम्मान इस से पहले वहां सर अमेर की रास्पती और इसाइधार में गुरू पोप को दिया गया है स्वाधत और सम्मान करने के लिए फूलों के नाम बड़े लोगों और खास महमानों के नामों पर रखने की एक परमपरा रही है पिछले साल प्रधान मंतरी नरेंद मोदी ने सिक्किम में दो और्किट के नाम रखे सरदार और दीन दयाल तो सिक्किम के मुक्य मंतरी पावन कुमार चामलिंग ने एक और्किट का नाम रखा नमो आज इसरायल में एरपोर्ट पर प्रधान मंतरी नरेंद मोदी के भववय स्वागत के बाद इस्राइली प्रधान मंत्री बनेमिन नेतनियाहू मोदी को एक फूलों के खेत में ले गए जहां प्रधान मंत्री मोदी के नाम पर एक फूल का नाम रखने का ऐलान किया गया । । यह है ABP News आपको रखे आगे